कल रात मैं अपनी बेटी को एक कहानी सुना रहा था, आप सुनेंगे, तो जी ऐसा था कि एक तरफ वानरों की सेना थी और दूसरी तरफ थी लंका और दोनों की बीच में महा समुदर अब वानर सेना बड़े बड़े पत्थर उठाकर समुदर भी डाल रही थी, राम सेतु का निर्मान कर सीता महिया को वापिस जो लाना था, प्रभू शिरी राम किनारे पर खड़े सब कुछ देख रहे थी, तब ही उनकी नजर पड़ी एक गिलैरी पर, गिलैरी जो थी, वो पानी में जाती थी, फिर किनारे पर आती, रेत में लोट जाती थी, फिर राम सेतु के प पास गए, पुछा तुम गिलैरी कर क्या रही है, गिलैरी ने जवाब दिया कि मैं अपने शरीर को गीला करती है, उस पर रेत लपिटती है, और पत्रों के बीच की जो दरारे हैं, उसको भरती है, राम सेतु के निर्मान में मैं भी अपना चोटा सा योगदान दे रही हू आज बारी हमारी, आयोध्या में हमारे शरीराम के भव्य मंदर का निर्मान शुरू हो चुका है, हम मैंसे कुछ वानर बने, कुछ गिलैरिया बने और अपनी अपनी शमता के अनुसार योगदान दे कर एतिहासिक भव्य राम मंदर बनाने में साज्यदार बने, मैं खुद करता हूँ शुरूबात, मुझे विश्वास है कि आप भी मेरे साथ जुड़ेंगे, ताकि आने वाली पीडियों को इस भव्य मंदर से मर्यादा पुर्शोतन राम के जीवन और संदेश पर चलने की प्रेर नाम मिलती रहे। जैश्री रहे।